अब दिली में प्रदूशन खराब कैटिकरी में पहुंच चुका है, सब ही जानते हैं जबकि अभी सर्दी की शुरुबात भी नहीं हुई जब हावा की रफ्तार थम सी जाती है या स्लो हो जाती है और प्रदूशन की हालत गंफीर हो जाती है दिली में बढ़ते प्रदूशन पर देखे हमारे सहयोगी अमिद भरत बाच की ये रिपोर्ट है शुक्रवार की सुबह अगर आप इंडिया गेट का नजारा देखने करतव्य पत पर आते तो आपको कुछ इस तरह की तस्वीर दिखाई देती धुन्द की चादर में ढखा हुआ इंडिया गेट अक्टूबर के बीचो बीच हालाद दिली में कुछ इस तरह से बदल रहे हैं कि सुबह सुबह हर जगे आपको धुन्द दिखाई देगी और इसकी वज़ाई ये है कि दिली लगभग वेरी पूर काटगरी AQI जो होता है Air Quality Index के वेरी पूर काटगरी में जाने वाला है और ये सब कुछ अगर एक्सपरट की मानें तो इस वज़ए से हो रहा है क्यूंकि उत्तर भारत के राज्यों में जिस सरा से पिछले दो हफ्तों में फार्म फायज यानी की पराली जलाने की घटनाएं बड़ी है उसका असर अब दिल्ली की हवा और दिल्ली के आसपास के राज्यों की हवा पर दिखना शुरू हो गया सिर्फ इंडिया गेट ही नहीं दूसरी तरफ की तस्वीर भी जब कैमरा पैन होगा तो आपको दिखाई देगा कि राश्टपती भवन है पिछले हफ़ते के तक अगर आप आए होते तो दोनों ही तरफ राश्टपती भवन से लेके इंडिया गेट तक आपको बिल्कुल साफ आसमान दिखाई देता लेकिन एक हफ़ते के अंदर दिल्ली की हवा धीरे धीरे दम घोटू होने का सफर तै कर रही है आज शुक्रवार के सुबह जो केंदर सरकार का समीर आप है उसके हिसाब से दिल्ली का ओवरॉल एक्यूआई 293 हो गया है यानि की वेरी पूर काटेगरी को छुने वाला है सिस्तिती में जो बुजूर्ग लोग होते हैं या बच्चे होते हैं उनको सास लेने में दिक्कत होती है जिन लोगों को लंग्स से जुड़ी हुई प्रॉबलम है उनके लिए भी समस्याएं बढ़ती हैं और डॉक्टर्स का कहना होता है कि खुले में दौर भाग करना एक्सराइस करने जैसे एक्टिविटीज को धीरे धीरे हमें कम करना चाहिए जब भी AQI वेरी पूर जाह पहुची है एहम सवाल ये है कि अब जब अक्टूबर के बीचों बीच दिल्ली NCR में हवा दम घोटू होने की तरह बढ़ रही है तो क्या उत्तर भारत के राज्य इस समस्या से लड़ने के लिए तयार हैं वीडियो सहयोगी लोके इंद्र पांडे के साथ मेहमित भा जाने की है ही नहीं आये सुनते हैं मनोश्तिवारी का और क्या कहना है जो सरकार पिछले 10 साल से है अर्विंद केजरिवाल जी की और अब एक महिना होने जा रहा है आतिसी जी की इनकी नियत है ही नहीं कि पॉल्यूशन को दूर किया जाए दिल्ली के लोगों को जीवन दिय जाए आज फिर से पॉल्यूशन जानलेवा हो रहा है नदी के पॉल्यूशन से लेके हवा के पॉल्यूशन तक दिल्ली का जीना दूबर है सांसे फूल रही है अभी तो शुरुवाती है अभी देखे आगे क्या क्या होगा हमारा अब अपेक्षा क्या कर सकते हैं बस हम यह प्रभगवान से प्रार्थना करेंगे किसी तरह ये चार-पांच महीना दिल्ली बचे चार महीना बाद चुनाओ है मैं तो दिल्ली से लगातार प्रार्थना कर रहा हूं इन सारी समस्याओं का निदान निकाला जाए